जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे। जी हां, आप सभी को पता है Delhi Police Constable 2023 एग्जाम चल रहा है और इसी बीच दोस्तों यहां पर छठ पूजा का जो पर्व है वो भी दोस्तों आने वाला है। आप सभी को पता है Delhi Police का जो एग्जाम है काफ़ी ज़्यादा दूर दूर सेंटर छात्रों के गए हैं और इसी बीच दोस्तों एक बहुत ही यहाँ पर दुख भरी खबर ये है कि भाई काफ़ी सारे छात्रों के जो एग्जाम है वो छूट रहे हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं भीड़ इस तरीके से है कि दोस्तों एक के ऊपर यहाँ पर एक इंसान यहाँ पर आप देख सकते हैं नजर आ रहा आप, आपको आ रहा होगा। पैर रखने तक की भी बिल तो बिल्कुल दोस्तों भीड़ यहाँ पर दोस्तों जगह नहीं है। भीड़ की इस तरह दोस्तों आप जो देख पा रहे हैं ये भीड़ इतनी है कि दोस्तों आपकी जहां तक नजर आएगी वहां तक आपको भीड़ नजर आएगी और दोस्तों हर डिब्बा हर जो आपको दोस्तों स्टेशन है वो फुल नजर आएगा। जी हाँ, और इसी बीच दोस्तों क्या हो रहा है कि जो सेंटर तक पहुंचने की जो होड़ है इसी बीच कुछ ऐसे भी छात्र हैं भाई जो सेंटर तक नहीं पहुंच पा रहे हैं और इतनी दूर दूर सेंटर जा रहे हैं कि पूछो मत, और उसके बावजूद भी ये जो भीड़ है आपको दोस्तों यहाँ पर सेंटर तक नहीं पहुंचने दे रही है। देखिए इस तरीके की भीड़ है दोस्तों। यहाँ पर देखिए विकलांग जो एक आपका बोंगी होती है विकलांगों के लिए, उसमें छात्र जल रहे हैं। ये खुद देखिए आप सभी की आंखों के बीच में दिखा रहा हूं, विकलांग जो बोंगी है ये देखो लिखा हुआ है विकलांगों के लिए, उसमें भर भर कर छात्र जा रहे हैं अपनी परीक्षा देने। सरकार के दोस्तों जो दावे होते हैं कि स्पेशल ट्रेन चलाने के, कि स्पेशल ट्रेन चला रहे हैं, वो कुछ भी नहीं हो रहा है, क्योंकि वाराणसी जो सेंटर है दिल्ली से वाराणसी के बीच की दूरी आप सभी को पता है दोस्तों 900 प्लस किलोमीटर दूरी होती है और इसी बीच दोस्तों छात्र तय करता है और ट्रेन दोस्तों चार चार पाँच पाँच घंटे लेट हो रही हैं। और ये डाटा मैं नहीं दे रहा हूं, ये दोस्तों डाटा जो निकल के आया है ये खुद दोस्तों यहां पर डाटा एसएससी ने दिया है। मैं आपको वो प्रूफ दिखाता हूं कि एसएससी ने क्या बोला है कि कितने परसेंट छात्रों ने एसएससी का एग्जाम दिया है। और दोस्तों यहां पर आप देखेंगे ये भीड़ आप सभी के सामने है और इस प्रकार से दोस्तों छात्रों का बुरा हाल हो रहा है। तो अब आपके सामने है दोस्तों वो डाटा जो दोस्तों खुद एसएससी ने दिया है। यहाँ पर आप देखेंगे Delhi Police की सिपाही भर्ती परीक्षा में केवल दोस्तों 57.22 जो यहाँ पर छात्र हैं वो उपस्थित हुए हैं। परसेंट जो छात्र हैं यानी सत्तावन परसेंट छात्र उपस्थित हुए हैं। यानी आप खुद सोचिए दोस्तों कि यहाँ पर कितने छात्र दोस्तों, कितने परसेंट छात्र यहाँ पर एग्जाम सेंटर तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। और आपके यहाँ पर भी कुछ ऐसे छात्र होंगे जो आपके सुनने में आया होगा कि भाई उसकी एग्जाम छूट गया, उसकी परीक्षा छूट गई, उसकी ट्रेन लेट हो गई, वो सेंटर तक नहीं पहुंच पाया। क्योंकि हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही दोस्तों हुआ है और हमारे कुछ कुछ साथी ऐसे हैं जिनका एग्जाम नहीं हो पाया। और दोस्तों खुद यहाँ पर दोस्तों हमारे यहाँ से खुद कम से कम 10 प्लस स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका एग्जाम छूट चुका है, सिर्फ और सिर्फ ट्रेन लेट होने की वजह से, समझ रहे हो। तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि कंपटीशन बहुत कम हो जाएगा, लेकिन आप उन बच्चों के मतलब उन बच्चों से पूछिए जो एग्जाम सेंटर तक पहुँचने के बावजूद भी, यानी पाँच मिनट कोई दस मिनट कोई लेट होने के बावजूद भी वो सेंटर पर नहीं पहुँच पाए, एग्जाम देने नहीं पहुँच पाए, उनका आप दर्द पूछिए कि वो पाँच से छः महीने लगातार तैयारी करता है, उसके बावजूद सिर्फ पाँच मिनट लेट होने के बावजूद उसकी पाँच महीने की जो तैयारी है वो ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों समथिंग समथिंग दोस्तों मैं बात करूँ यहाँ पर, तो आप सभी के सामने दोस्तों बात करूँ तो कम से कम दोस्तों 43% लोग ऐसे हैं जो एग्जाम नहीं दे पाए। ये 43% का डाटा नहीं है, ये लगभग दोस्तों 50% का डाटा है। जी हाँ दोस्तों, 50% उपस्थित रही है Delhi Police के एग्जाम में। खुद देखिए यहाँ लिखा क्या है, तो यहाँ लिखा है कर्मचारी चयन आयोग एसएससी की ओर से Delhi Police एग्जीक्यूटिव भर्ती 2023 की ऑनलाइन परीक्षा मंगलवार से शुरू हो रही है, हो गई है, मतलब शुरू हो चुकी है, ठीक है, पुरानी खबर नहीं है। तीन दिसंबर तक चलने वाली ऑनलाइन परीक्षा के पहले दिन यहाँ पर सत्तावन परसेंट समथिंग समझ सकते हैं, सत्तावन पॉइंट दो दो परसेंट जो अभ्यर्थी हैं वो शामिल हुए। प्रतिदिन प्रतिदिन जो है तीन पाली में आपकी परीक्षा कराई जा रही है। यूपी और बिहार के 19 शहरों में अट्ठासी केंद्र पर परीक्षा हुई है। Delhi Police में सफाई के पिछहत्तर सौ सैंतालीस पदों पर भर्ती के लिए एसएससी मध्य क्षेत्र यूपी और बिहार के यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों लगभग दोस्तों कितने छात्र हैं, नौ लाख, नौ लाख समथिंग दोस्तों छात्र हैं जो यूपी और दोस्तों बिहार से बिलोंग करते हैं। नौ लाख छः हजार आठ सौ नब्बे टोटल स्टूडेंट हैं। और इसमें दोस्तों पहले दिन जो है वो सैंतीस हजार बत्तीस अभ्यर्थियों के सापेक्ष इक्कीस हजार ही एग्जाम सेंटर तक पहुंच पाए। आप खुद देखिए ये डाटा दोस्तों आप सभी को देखने लायक है। इक्कीस हजार दोस्तों सेंटर तक पहुंच पाए, यानी कि दोस्तों कम से कम दोस्तों सोलह सत्रह हजार, सोलह हजार समथिंग स्टूडेंट ऐसे थे जो एग्जाम तक नहीं पहुंच पाए। मैं समझता हूं कि चलो इसमें से दोस्तों छह हजार ऐसे होंगे जो नहीं एग्जाम नहीं देने गए होंगे, लेकिन दस हजार स्टूडेंट ऐसे हैं, बिल्कुल रियलिटी बात बता रहा हूँ, जो सेंटर सेंटर तक नहीं पहुंच पाए क्योंकि उनके लंबे लंबे सेंटर है, दूर दूर सेंटर है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर ये बात हो रही है कहा कि दोस्तों जैसे प्रयागराज में किसी का सेंटर है, वाराणसी में किसी का सेंटर है, पटना में किसी का सेंटर है, ये छपरा में किसी का सेंटर है, तो ये दिल्ली से जो बच्चा जा रहा है वो सेंटर तक नहीं पहुंच पा रहा है। ये आपके यहाँ पर भी कुछ ऐसे छात्र होंगे तो उनकी हेल्प जरूर करें मेरे भाई। जहाँ पर भी कोई आपको Delhi Police कांस्टेबल का जो एग्जाम देते हुए कोई भी छात्र आपको दिखाई देता है तो उसकी हेल्प जरूर करें, क्योंकि वो काफ़ी दूर से एग्जाम देने के लिए आ रहा है। तो आप उसकी अगर हेल्प करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, जो भी आपको दिखे कोई छात्र। अगर कोई Delhi Police कांस्टेबल का, Delhi Police कांस्टेबल कोई एग्जाम देने जा रहा है तो उन सभी से मैं एक ही सलाह दूंगा कि मेरे भाई आपका अगर एग्जाम, आपका एग्जाम दोस्तों देखिए मान के चलो आपका एग्जाम बीस तारीख को है तो आपको यहाँ पर कम से कम अट्ठारह तारीख को निकलना पड़ेगा, ठीक है। उन्नीस तारीख को आप ना निकलें, क्योंकि मेरे भाई इतनी ज़्यादा भीड़ होने के बावजूद, क्योंकि आपको पता है दोस्तों छठ पूजा और भैया दूज, ये दोस्त दोस्तों त्यौहार अभी भी चल रहे हैं, क्योंकि भैया दूज का क्या होता है ना दोस्तों, कुछ कुछ दिन रुकते हैं कुछ लोग, फिर बाद में जाते हैं, तो ये भीड़ चलती रहेगी। छठ पूजा आपको पता है भी ये उन्नीस तारीख छठ पूजा चल रही है, तो इसी बीच और ज़्यादा भीड़ चलेगी। तो आप सभी को कम से कम दो दिन पहले सेंटर तक पहुंच, मतलब जाने के लिए दो दिन पहले जाना पड़ेगा, जिनका दूर सेंटर है, जिनका आठ सौ, नौ सौ किलोमीटर दूर है, तो वो कम से कम ये करें, कोशिश करें कि वो दो दिन पहले अपने सेंटर की ओर चलें, प्रस्थान करें, ताकि दोस्तों आप, आप दोस्तों बिल्कुल अपने जो गंतव्य स्थान है वहाँ पर बिल्कुल आसानी से पहुँच जाएं। ऐसा ना करें कि भाई आप तभी चल रहे हैं, आपको लग रहा है कि ट्रेन मेरी दस बजे से, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी यही बताया था और बहुत सारे लोगों ने ये बात सुनी नहीं थी, फिर बता रहा हूँ कि भाई आपका जो सेंटर है वो कम से कम दोस्तों जब आप पहुँचे तो कम से कम आपके एग्जाम टाइम में और आपके पहुँचने में कम से कम दोस्तों दस घंटे का तो डिफरेंट होना ही चाहिए। दस घंटे पहले आपको पहुँचना ही है वहाँ पर। हो सकता है कि आप एक दिन पहले पहुंच जाएं और अच्छी बात है, लेकिन दस घंटे का मिनिमम टाइम तो आपके अंतर का होना ही चाहिए, क्योंकि भाई सेंटर काफ़ी दूर है स्टेशन से। बच्चा सोचता है कि मैं एक घंटे पहले पहुंच जाऊंगा, एक घंटे बाद पहुंच जाऊंगा, भीड़ इतनी है कि ट्रेन पाँच पाँच छः छः घंटे लेट हो रही है। इसलिए आप कोशिश ये करें कि आप दस घंटे पहले सोच के चलें, अगर ट्रेन पाँच घंटे लेट भी होती है तो पाँच घंटे आपके पास बच जाएंगे। तो इतना ही दोस्तों कहूँगा कि बस ऑल द बेस्ट सभी को, बस ये गलती ना करें कि आप सेंटर तक नहीं पहुँच पा रहे, बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है। इसलिए दोस्तों मैं सभी से ये बोलूँगा कि दस घंटे पहले आप सेंटर की ओर प्रस्थान करें। जय हिंद, वंदे मातरम।